हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के हिंदी के ऐसे महत्वपूर्ण टापिक पे बात करेंगे जो 2024 में होने वाले बोर्ड एग्ज़ाम के लिए ये टापिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, यहाँ से आपके पेपर में 100 परसेंटेज प्रश्न आते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप हिंदी के पेपर में 70 में 70 नंबर पक्का करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें और जितने टापिक को आपको बताने वाले हैं उन टॉपिकों को एक जगह नोट करके उन टॉपिकों को आप अच्छे प्रकार से पढ़ें। और फ्रेंड्स, आपको बता दें कि जितने टापिक आप सभी को बताने वाले हैं वो टापिक को आपको सभी को उस पर वीडियो प्रोवाइड भी करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका पहला पॉइंट है कि रस। फ्रेंड्स, यहाँ से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल आते हैं। फ्रेंड्स देखिए, जो रस होता है, रस में आपको दो टापिक पढ़ना है। पहला है हास्य रस, दूसरा है करुण रस। फ्रेंड्स, इससे आपके बोर्ड में हंड्रेड परसेंटेज सवाल आता ही आता है, ठीक है। तो इस टॉपिक को आप नोट कर लीजिए, आपको हास्य रस और करुण रस पढ़ना है। फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को बता दें कि जितना भी टॉपिक आपको बताएंगे इन टॉपिकों पे आपको वीडियो प्रोवाइड ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो आप इसका नोट आप अच्छी प्रकार से बना सकते हैं, ठीक है। चलिए दूसरे टॉपिक को देखते हैं। आपका आता है अलंकार, सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है हिंदी के लिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अलंकार में आपको तीन अलंकार ही पढ़ना है। पहला अलंकार है उपमा अलंकार, दूसरा अलंकार है रूपक अलंकार, तीसरा है उत्प्रेक्षा अलंकार। इन तीनों अलंकार में से कोई एक अलंकार देता है, उसका व्याख्या करना रहता है, या इस पे आपको बहुविकल्पी प्रश्न पूछ देता है, ठीक है। तो आपको अलंकार वाले टॉपिक में सिर्फ इस इन तीनों टॉपिकों को पढ़ना है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। इस पे अभी आपको वीडियो एक बना के प्रोवाइड कर देंगे। फ्रेंड्स, आपका अगला टॉपिक है छंद, ठीक है। फ्रेंड्स, आप यदि पिछले सालों का पेपर देखे होंगे तो उसमें सोरठा और रोला, इससे प्रश्न आपके बनते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि सोरठा और रोला ही पढ़ना है, तो इसका नोट्स आप बना सकते हैं, ठीक है। अब अगला है उपसर्ग, ठीक है। देखिए उपसर्ग में क्या होता है फ्रेंड्स, कोई भी शब्द रहता है उसके प्रारंभ में यदि ये शब्द जुड़े होंगे तो किसी भी शब्द के प्रारंभ में कोई अन्य शब्द जुड़ा होता है तो वो होता है उपसर्ग। देखिए आपको उपसर्ग में सिर्फ इन शब्दों से मिलाकर बनाना होता है, अ, अन, अधि, अप, अनु, अप, उप, ठीक है, सह, नीर, अभि, परि, सु आदि। इन शब्दों से ही आपको कोई नया शब्द बनाना रहेगा ना, तो इससे आपके पेपर में हंड्रेड परसेंटेज प्रश्न बनता है, ठीक है। अगला है प्रत्यय। देखिए फ्रेंड्स, प्रत्यय क्या होता है, किसी शब्द के अंत में कोई दूसरा शब्द जुड़ के उसका अर्थ बदल देता है तो वो होता है प्रत्यय, ठीक है। तो प्रत्यय से भी आपके पेपर में बन जाता है, इससे आपके बहुविकल्पी में एक नंबर का प्रश्न बनता है, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड्स, छठवां नंबर का है समास। सबसे इंपॉर्टेंट टापिक है फ्रेंड्स, हर साल समास से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। देखिए पहला क्या है कि द्वंद्व समास, द्विगु समास, कर्मधारय और बहुव्रीहि। देखिए फ्रेंड्स 2023 में जो पेपर हुआ है उसमें दो ही समास था, द्वंद्व और द्विगु था। लेकिन जो 2024 में बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें आपको चार समास पढ़ना है, द्वंद्व, द्विगु, कर्मधारय और बहुव्रीहि। फिर इस समास पे फ्रेंड्स आप सभी को बता दें कि एक अच्छा सा ट्रिक के माध्यम से आपको समास पहचानना बताएंगे, किस प्रकार से किसी देख के आप समास को पहचान सकते हैं कि कौन सा समास है, ठीक है। तो इस पर भी वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे, बस आप वीडियो को अंत तक देखें फ्रेंड्स, जिससे आपको कोई भी टापिक न छूटे। देखिए आपको तद्भव, तत्सम और पर्यायवाची पढ़ना है। फिर इसके अलावा आठवां प्रश्न है पत्र लेखन आएगा, जैसे आपको छुट्टी के लिए, बीमारी के लिए या विद्यालय में किसी प्रकार का प्रॉब्लम, उसके लिए पत्र लेखन लिखने के लिए आता है एग्जाम में। फिर अगला टापिक है फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा नौवां इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा नंबर का पूछता है। देखिए फ्रेंड्स 2023 में जो पूछा था 9 नंबर का आया था, लेकिन जो 2024 के पेपर में आने वाला है वो 7 नंबर का आएगा, ठीक है प्रश्न। अब देखिए फ्रेंड्स आपको तो बहुत ज़्यादा निबंध पढ़ना रहता है, लेकिन इसमें से सबसे जो इम्पोर्टेंट टापिक है उसको आपको बताएंगे। देखिए पहला आप जनसंख्या पढ़ लीजिएगा, सबसे ज़्यादा पेपर में ये बनता है, जनसंख्या पे निबंध लिखने के लिए सबसे ज़्यादा देता है। फिर इसके अलावा पर्यायवाची नहीं, सॉरी दोस्तों, पर्यायवाची ना, ओके, यहाँ पर्यावरण है, क्या है, पर्यावरण, ठीक है, पर्यावरण पर आपको पढ़ना रहता है। फिर वैज्ञानिक हो गया, इसके अलावा कंप्यूटर हो गया, कंप्यूटर पर, फिर इसके अलावा यातायात के नियम पर। देखिए फ्रेंड्स सबसे इम्पोर्टेंट ये है जनसंख्या पर या प्रदूषण पर, ठीक है, प्रदूषण, जनसंख्या या प्रदूषण पर सबसे ज़्यादा बोर्ड के एग्जाम में आपको निबंध लिखने के लिए आता है, तो इसको आप जरूर पढ़िएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले टॉपिकों पे बात करते हैं। फ्रेंड्स देखिए दसवां नंबर का है, ये हर साल आपके पेपर के लिए फिक्स है, क्या है, फिक्स है। ये चार नंबर का आता है या दो नंबर का, दोनों में से किसी में चार नंबर का दे देता है, कभी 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 आपके पेपर में दो नंबर का देता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसमें क्या है कि संस्कृत खंड के पाठ्य वस्तु से एक श्लोक लिखना है। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो श्लोक होगा संस्कृत में ना, उसमें क्या करना है, आपको चार लाइन का कभी कभी देता है या आठ लाइन का देता है, तो आप ऐसा कीजिए कि आठ लाइन का एक कविता संस्कृत में याद रख लीजिएगा, ठीक है, वही आपको पेपर में लिखना रहता है। तो आप ऐसा कीजिए कि आठ लाइन का क्या लिखेंगे, कविता याद कर लीजिएगा, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज फिक्स है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं ग्यारहवां टापिक।
चार नंबर का ये भी प्रश्न बनता है, लेखक का जीवन परिचय लिखना होता है। आपको तीन बता रहे हैं, इन तीनों में से भी बताएंगे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है। देखिए फ्रेंड्स, आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से यदि आपको तीन याद है तो आपको इन तीनों में से एक आपके पेपर में ज़रूर आएगा। अब देखिए उसमें भी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है पहला आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद, इन दोनों का याद है तो इन दोनों में से कोई ना कोई आपका एक पेपर में आ जाएगा, ठीक है, और आप चार नंबर अपना पक्का कर सकते हैं। तो आप ऐसा कीजिए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय याद कर लीजिएगा, दूसरे नंबर पे जयशंकर प्रसाद पे भी। फ्रेंड्स यदि आपको जीवन परिचय पे भी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में लिख दीजिएगा, हम जीवन परिचय पे भी आपको वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। जिस टापिक पे आपको वीडियो चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है, आप उस टापिक के लिए कमेंट में लिख सकते हैं, उस पर आपको ज़रूर वीडियो प्रोवाइड करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, इसी बारहवां नंबर का देखते हैं टॉपिक, कवि का जीवन परिचय। देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स तीन लिखे हैं, आप ऐसा कीजिए कि सूरदास, तुलसीदास, रसखान सभी इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, रसखान को सैयद इब्राहिम के नाम से भी जाना जाता है। कभी-कभी पेपर में रसखान न देकर सैयद इब्राहिम दे दिया जा दे दिया जाता है पेपर में, ठीक है, तो आप रसखान को ही जानिएगा, सैयद इब्राहिम के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स आप ऐसा कीजिए कि सूरदास और तुलसीदास दो जीवन परिचय याद कीजिए, ये भी आपके चार नंबर का ही पेपर में आता है। तो फ्रेंड्स देखिए, एक का लेखक का आता है, एक लेखक का आता है, चार नंबर का फिक्स है हर साल। फिर एक कवि का जीवन परिचय आता है चार नंबर का, ठीक है, तो चार से आठ नंबर का तो आप आसानी से पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप क्या कीजिएगा, सूरदास और तुलसीदास का जीवन परिचय याद रखिएगा और लेखक में आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद का क्रम से याद कर लीजिए। इसमें से दोनों में से कोई ना कोई आपको एक पेपर में मिल जाता है। आपको जीवन परिचय में कम से कम, अ, तीन या चार का नाम दिया रहता है, उसमें से किसी एक का ही जीवन परिचय लिखना रहता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न आपका है तेरहवां नंबर का कि शुक्ल युग शुक्लोत्तर युग, ठीक है, आपको शुक्ल युग से कम से कम तीन प्रश्न देता है, बहुविकल्पी में देगा ही, ठीक है, क्या देगा, बहुविकल्पी में देता है, बहुविकल्पी में देगा, या शुक्लोत्तर युग से तीन नंबर का देगा और बहुविकल्पी में तीन बहुविकल्पी देता है। इसमें क्या रहता है कि आपका किसी कवि का नाम दे देगा और कहेगा इनकी रचना कौन सी है, या एक रचना देगा और कहेगा किसके द्वारा ये लिखी गई है। तो इसी प्रकार के सब प्रश्न बनते रहते हैं। इस पे आपको फ्रेंड्स क्या कर रहे हैं कि बहुविकल्पी प्रश्न का वीडियो अपलोड करते हैं, उसको आप देखा कीजिए, उसको नोट भी कर लिया कीजिए हिंदी का, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसी प्रकार से रीति काल हुआ और आधुनिक काल के जितने भी लेखक कवि हैं उनसे संबंधित आपको प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में बनते रहते हैं। ये भी आपके कितने नंबर के, तीन नंबर के प्रश्न आएंगे और प्रत्येक तीन नंबर का रहेगा, ठीक है। तो आपको तीन तीन छः नंबर का आपका इस इस टॉपिक से आपके पेपर में प्रश्न बनते हैं।
अब देखिए फ्रेंड्स, पंद्रहवां नंबर का आपका क्या है कि गद्य हेतु, इसको ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे गद्य है, गद्य हेतु निर्धारित पाठ्य वस्तु से गद्यांश पर आधारित प्रश्न। आपसे फ्रेंड्स रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सिर्फ दो गद्य को क्रम से, जैसे यहाँ पे मित्रता है और ममता है, इन दोनों को क्रम से पूरे चैप्टर को अच्छे से पढ़ लीजिए। सिर्फ दो पढ़े रहेंगे ना तो आपके पेपर में दो देता है अथवा करके दो देगा तो उसमें से आपको एक का ही संदर्भ लिखना रहता है और रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है। जैसे इस तरह अंडरलाइन करके देगा, लाइन देता है, इस तरह अंडरलाइन लाइन कर देगा और उसी का आपको क्या करना रहता है, अंश की व्याख्या करना रहता है। तो आप सिर्फ दो चैप्टर को अच्छे प्रकार से पढ़ लीजिए, जैसे मित्रता हो गया और ममता हो गया। यदि आप इन दोनों चैप्टर को अच्छे से पढ़े रहेंगे तो आप आसानी से गद्यांश पर आधारित प्रश्न को दे सकते हैं। तो आप सिर्फ मेरे कहने से दो चैप्टर को अच्छे से आप पढ़ लीजिए, ठीक है। यदि दो चैप्टर पढ़ेंगे तो हंड्रेड परसेंटेज इसी दोनों चैप्टर में से एक आपको मिल जाएगा। इस पे क्या रहता है, कैसे प्रश्न बनता है, आपको संदर्भ इसका लिखना रहता है और जो रेखांकित इस तरह अंडरलाइन किया रहेगा उस रेखांकित अंश का ही व्याख्या करना रहता है आपको। इस पे भी आपको सभी को फ्रेंड्स वीडियो अपलोड कर देंगे, आपको बता देंगे कौन सा इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सोलहवां नंबर का आपका है कि पद हेतु, यहाँ पे पद रहेगा फ्रेंड्स, उस पर गद्यांश पर आधारित प्रश्न देना रहेगा। इसमें से भी आपको दो क्रम से पढ़ना है, सूरसागर और धनुष भंग वन पथ पर, इन दोनों चैप्टर को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसमें भी क्या करना रहता है, संदर्भ और रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है। इससे भी संबंधित दो प्रश्न देते हैं, अथवा करके देता है, एक का ही आंसर आपको लिखना रहता है, ठीक है। इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर लिखना रहेगा। समझ में आ गया होगा। किसी भी टॉपिक पे यदि फ्रेंड्स आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जरूर, ठीक है, उसका आंसर आपको हम जरूर देंगे। चलिए फ्रेंड्स अगले टॉपिक को देखते हैं। आपके देखिए सत्रहवां नंबर का है कि आप संस्कृत से संबंधित गद्यांश देता है, उसका संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद करना रहता है। तो इसमें भी क्या किए, क्रम से दो चैप्टर, पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर को संस्कृत में पढ़ लीजिएगा। देखिए पहला चैप्टर का नाम है वाराणसी, दूसरे का नाम है वीर विरल पूज्यते। देखिए फ्रेंड्स जो 2023 के पेपर में संस्कृत में दिया था वो वाराणसी संबंधित 2023 में पेपर में दिया था ना, इसलिए करें बस दो चैप्टर को अच्छे से आप हिंदी अनुवाद करना सीख जाइए, आप आसानी से उसका आंसर आप दे सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स इससे भी जो प्रश्न आता है, दो प्रश्न आता है, अथवा करके देता है, उसमें से किसी एक का ही आंसर लिखना होता है। इसमें भी क्या करना होता है कि एक संदर्भ पूछता है और पूरा का हिंदी अनुवाद पूछता है, ठीक है। तो आपको इसको क्या करना रहता है, आंसर देना रहता है। ये भी चार या पाँच नंबर में दे देता है पेपर में, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला है जो संस्कृत का पद्यांश। अब पद्यांश में भी क्या कीजिएगा, दो चैप्टर जो होगा क्रम से, दो चैप्टर सिर्फ क्रम से पढ़िएगा, उसमें से किसी एक न एक चैप्टर से ही आपको पेपर में आ जाता है। इसमें भी दो प्रश्न देता है, उसमें से एक का ही आंसर देना होता है। इसमें भी संदर्भ लिखना रहता है, hindi अनुवाद करना रहता है। अब फ्रेंड्स देखिए मुक्ति दूत, ये भी सबसे इम्पोर्टेंट है, हर साल पेपर में आता है मुक्ति दूत के बारे में। आपको क्या करना रहता है कि मुक्ति दूत में आप बहुत ज़्यादा मुक्ति दूत होता है, उसमें से जो आपके क्लास में पढ़ाया जाएगा उसी में से आपको दो प्रश्न देगा, ठीक है। दो प्रश्न में से आपको एक का आंसर लिखना रहता है। तो यही लिखा है, अपनी पठित खंड काव्य के आधार पर देना होता है ना। तो जैसे हर स्कूल में अपना अलग अलग पढ़ाया जाता है, जो आपके सिलेबस में होगा, जो आप पढ़ेंगे उसमें से ही आपको आंसर देना होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको 19 टापिक बताए हैं, सबसे इम्पोर्टेंट टापिक, ठीक है। और जितने भी टापिक बताए इन टॉपिकों पे आपको प्रत्येक दिन hindi पे वीडियो मिलता रहेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इन टॉपिकों को आप अच्छे प्रकार से पढ़ लीजिएगा और वीडियो जो अपलोड करेंगे उसका एक प्रॉपर नोट्स बना लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर भी इसके अलावा किसी प्रकार का किसी टापिक पे आपको डाउट रहता है फ्रेंड्स तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।